पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा आर्द्रा नक्षात्र में पूरे दिन चलते रहेंगे जिसके नक्षात्र स्वामी राहू है आज के जन्मे जात्क सुंदर, मजबूत शरीर वाले, अपने भाईयों के प्रिय, गुद्धिमान, सबसे प्रेम बेवार करने वाले पूर्वा नुमान लगाने में कुशल होते हैं और पूर्वा भास महसूस करने वाले होते हैं ये प्रकृति प्रदर्त गून इनके अंदर बना रहता है। खोजी मस्तिस्क वाले नसीली वस्तुओं का ब्यापार करने वाले और यात्रा प्रधान मानसिक्ता के होते हैं। सामाजिक तोर पर सफल 29 और उच्चा विलासी होते हैं। यदि सहयोगी लगन रहा, राहू और बुद्ध की स्थिती अनकूल रही तो पून सफल होंगे। चंदर्मा आज भी मिथुन डासी में ही चलते रहेंगे। आज के चंदर्मा पर भी सूरी और सनी की सब्टम दिष्टी कायम रहेगी। मगर नक्षत्र राहू का होगा, जिससे नितित करने की छमता और कारे की अधिकता बनी रहेगी। सरकारी कामकाज में सफल रहेंगे, प्रतिनितित करने का मौका मिलेगा और सामाजिक रूप से प्रतिष्ठित किये जाएंगे। सम्मान जनक इस्थिती पूरे दिन बनी रहेगी, मगर भ्रहम की इस्थिती दूसरे के सलाह पर अमल करने से धोखा होने का खत्रा, सामान गायब होना या चोरी होने का अंदेशा साथ ही साथ यदि आत्मिश्वास में कमी होई तो मन में नकारात्मक विचारों का पैदा होन साथ ही स्वास संबन्धी जतिलताओं का दौर चल रहा है, सावधानी अपेक्षित है, आज रविवार है और राहु का नक्षत्र है, अता आज के दिन किसी से उधार या रिण नहीं लेना चाहिए, नहीं रिण के रूप में कोई सामान ही लेना चाहिए, अन्य था कीमत से बचना चाहिए, मेश रासी के जात्कों के लिए चंदरमा आज पराकरम भाव में चल रहे हैं, साथ हर पहल जारी रहेगा, हर काम करने में उल्सा की स्थिती बनी रहेगी, बहुत इक छमता में ब्रिद्धी होगी और तर्क सत्ती का इस्तमाल लावदायत रहेगा, सरकार से चलती रहेंगी, मगर मा के स्वास्त की चिंता, सामायन गायव होना या चोरी होने का अन्देशा और भ्रमात्मा की स्थिती का सामना भी करना पड़ सकता है, हलाकि आर्थिक पक्स मजबूत रहेगा, साजेदारी लावदायक रहेगी, सुक्षा प्रत्योगता के लिए सम सफलता मिलेगी, अभिष्ट मित्रों से मुलाकात होगी और विद्याक्टियों के लिए आज का दिन सफलता दायक से दोगा, ब्रिश रासी के जातों के लिए चंद्रमा दूसरे घर में मिथू रासी में चल रहे हैं, वाडी में सुधार होगा, आर्थिक पक्स मजबूत र प्रयासों में कमी और निर्ने लेने की छमता भी प्रभावित रहेगी, अपने मूल उद्देशे के प्रती मन को केंद्रित करने में परिशानी महसूस होगी और वीचारों में बिरोधापास का संकेत मिलता है, फिर भी रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे और आफिक लेन अंधे जटिलताओं पर सावधानी अपेक्षित है, मिधुन राशी के जात्कों की रचनात्मक क्रिया सिलता बनी रहेगी, नियत्यत करने की छमता भिक्सित होगी, कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी का निर्भान करना पड़ सकता है, सरकारी कामकाज पूरे होंगे और सासन स सताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा, चंद्रमा आज आपकी राशी पर ही चलता है, मगर भ्रहमात्मक दौर भी जारी रहेगा, हलाकि आर्थिक पक्ष अनकूल रहेगा, सिक्षा प्रतियोगता में सफलता मिलेगी, संतान पक्ष से रहाभभारी खबर मिल सकती है, पारिवारिक सुक सहार्ड में बृद्धी होगी, पारिवारिक संबंदों के साथ ही साथ साज्यदारी के कामों में भी बीरोधावास महसूस होगा और स्वास संबंदी आवसक सावधानी बनाये रहेगा है, करक रासी के जात्मों के लिए चंद्रमा आज बारहमे घर में मितुन रासी में चल रहे हैं सामाजिक वब्यावसाइक पक्ष मजबूत रहेगा आपकी अतिरिक्त जिम्मेदारी, सक्रियता और उर्जासतर हर काम में सफलता दिलाएंगे मगा दोचार उपन की संभावना और संतान संबंधी मामलों में बिरोधा रास और अनावस्यक चिंता बनी रहेगी सिक्चा प्रद्योगिता के लिए सार्थक प्रयास जारी रखें अच्छे कामों में खर्क संभव है भूमी वहान या प्रापर्टी त्यादी के लिए अनुकूलता बनी रहेगी नायाला या वादिवाल संबंधी मामले आज के लिए अनुकूल रहेंगे छोटी यात्रा या प्रवास की स्थिती बनी होई है और परिवार जनों के स्वास पर ध्यान देना चाहिए सिंगरासी के जात्मों के लिए चंद्रमायर कादर स्वाव में चल रहे हैं प्रभावसाली ब्यप्तित और सकारात्मा प्रेणा बनी रहेगी ब्यावसाइक साजेदारी में लाब संबह है आठिक मामलों में सावधानी अप्रेक्षित है आयके संसाधनों में ब्रिद्धी होगी भविस की योजनाव में निवेश के लिए समय अनकूल है संतान संबंधी चिंताओं में कमी आएगी वैवाईक प्रयास पलिभूत होगे पारिवारिक जायत की पूर्ती होगी मगर मानसी कुल जने और भ्रम के स्थिती संभाविक है कुछ मामलों में अनावस्यक रुकावट वार्चने भी पैदा हो सकती है विद्याक्थियों के लिए आज का दिन भेहनत वाला होगा प्रयास जारी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं कन्या राशी के राश्ष्वामी बुद्ध प्रिहस्पति के साथ तीसरे स्थान पर बैठ है और चंद्रमा आपके दसंभाव में चल रहे हैं ब्यावसाई कुन्नती का दौर जारी रहेगा मित्रों और सहयोगियों और राजनितिक व्यक्तियों से दिशानिर्देश और सकारात्मक प्रिरणा मिलती रहेगी साजेदारी लावडायक रहेगी आर्थिक सहयोग मिलता रहेगा मगर कारेक्षेतर में भ्रहम के इस्थिती भी बनी रहेगी और बिरोधी दबे रहेंगे हलाकि प्रतिनिधित तो करने की चमता और सकारातमक आर्थिक मिरने लेने की मानसिकता बनी रहेगी वाद भीवाद को निप्टाने की कोशिस सफल रहेगी नीजी और पारिवारिक मामलों में आपसी सामंजस में कमी और विरोधावास का संकेत मिलता है अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और प्रयास सार्थक होंगे तूला राज़िक के जात्यों के लिए चंद्रमा भागेभाव में चलना है राहू के नक्षत में हैं, धार्मी प्रब्रिती बढ़ेगी, मगर अचानक बादा संभव है, धनलाव की स्तिती अच्छी रहेगी और कारेच्छत में उच्छाव बना रहेगा, कुछ रूके हुए काम संपन होंगे, साज्यदारी के प्रस्ताव लावदाय अवसिद होंगे, और राजनितिक गक्ति से भेंट संभव है, शिक्षा प्रद्योगता के चेत में सफलता संभावित है, विवादित मामलों को निप्टाने में मित्रों का सहीयोग मिलेगा, व्यवाहित प्रयास पलिभूत होंगे, मगर मन, अंतरदंद और आशंकाओं से भरा रहेगा, स्व आठने घर में चलता है, सकारात्मक कारी उर्जा का सहीयोग बना रहेगा, मगर महतपुर्ण निरने सोच समझ कर लेना चाहिए, हलाकि कारे छेत में अधिकारियों का सहीयोग मिलता रहेगा, व्यावसाई की ओजनाव को बल मिलेगा, और उसमें निवेश लाभगायक और छोटी यात्रा या प्रवाद संभावित है, साथ ही वहां सावधानी से चला रहेगा, धनुराज के राजस्वामी ब्रिहस्पती बुद्ध के साहब गादस भाव में बैठ हैं और चंद्रमा साथने घर में चल रहे हैं, आज हर मामले में अनकूल महसूस करेंगे, आप की कारी वर्जा बढ़ी रहेगी, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, ब्यावसाइक मामलों में काम सुचारू धंग से चलता रहेगा, साजह दारी में सावधानी अपेकजित है, नई कारी ओजनावों के प्रती समय अनकूल है, रुके हुए सरकारी कामकाज पूरे होंगे और आवस्चा संसाधनों को बल मिलेगा, सिक्षा प्रत्योगता के छेत में समय अनकूल है, संतान पक्ष से सुखात समाचार मिल सकता है, नीजी समन्द प्रगाड होंगे और वयवाहिक प्रस्ताओ अनकूल रहेंगे मकर राश के राशस्वामी सनी सूर्य के साथ बाराहमे घर में बैठे हैं और चंद्रमा छठमे घर में चल रहे हैं ब्यक्तित में निखार आएगा, नेतित करने की छमता और बोधिक उर्जास्तर में प्रिद्धी होगी, जिससे ब्यावसाई कुन्नती में सहयोग और आथिक लाव मिलता रहेगा मित्रों से सहयोग और संतान के प्रतियात्मिश्रास में प्रिद्धी होगी सासन सत्ता का सहयोग और आंतरिक रिर्णा बनी रहेगी मगर चंद्रमा के छठवे घर में होने से प्रतियोगी भावना बढ़ेगी कारेच छेदर में बल मिलेगा रुके हुए काम संपन्ध होंगे विभागी सहयोग बना रहेगा सिक्षा प्रतियोगता में सफलता मिलेगी स्वास संबंधी आवसक साउधानी बनाए रखें और मांगली कामों के लिए उचित समय का इंतिजार करें कुम्ब राशी के राश्ट्वामी सनी एकादास बाव में बैठें और चंद्रमा पांच में घर में चल रहे हैं स्वास संबंधी उधार चड़ा और आत्मिश्वास में ब्रहमात्म की स्थिती संभावित है मगर ब्यावसाइक बक्ष मजबूत रहेगा और भागे बस कुछ काम संपन होंगे सासर सत्ता वाधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा नई कारियोजनाओं के प्रतियापका प्रयास सफल हो सकता है बिरोधियों से सावधानी अप्रेक्षित है संतान संबंधी सुभ समाचार मिल सकता है मगर बिरोधावास की संभावना भी बनती है शिक्षा प्रद्योग्रा में प्रियास जारी रखें आवसक संसाधनों में बृद्धी होगी परिवार में हर्स और पसंदिता का माहौल बना रहेगा और वैवाहिक मामले पलिबूत होंगे मीन राश के राश स्वामी प्रियास पती नवे घर में बुद्ध के साथ बैठ है और चंदर्मा चोथे घर में चल रहा है आदमिश्वास और नीजी सुख संतुष्टी में कमी आएगी और मत भिन्नता संभव है परिसितियों को ध्यान में रखते हुए साथा प्रियास जारी दखें सामान गायब होने या चोरी होने कांदेशा बनता है कुछ समय के लिए धायरे और आदमिश्वास में उतार चरहाव संभावित है मगर कारेच्छे तकी निरन परता बनी रहेगी काम होते रहेंगे और आठिक लाव मिलता रहेगा महत्वो निरने स्वच समझ कर लेना चाहिए विद्याथियों को मानसिक दबाव महसूस होगा महनत करनी पड़ेगी स्वास संभन्दी आवसक साथानी बनाए रखें और वयवाहिक मामलों के लिए उचित समय का इंतियार करें आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाश्वाएद